परिचय परिचय करते समय हमें कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना चाहिए उनके बारे में जानना चाहोगी हाँ क्यों नहीं बताओ ना ठीक है तो आओ इस पार्ट में हम इस विशेश पर विस्तार से चर्चा करते हैं उद्देश्चे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समरूप आकृतियों को परिभाशित करना त्रिभुजों की समरूपता के संबंद में जानना त्रिभुजों की समरूपता जाचनी की विधी को समझना समरूप आकृतिया सर्वांगसम आकृतिया समान आकार और समान आमाप की होनी चाहिए। समरूप आकृतियां समरूप आकृतियों का आकार आवश्यक रूप से समान होता है। परन्तु उनका आमाप भिन्न हो सकता है। इस जिन्न का अर्थ है समरूप। जब आप किसी चित्र का आवर्धित चित्र प्राप्त करते हैं, तो वह चित्र सम्रूप चित्र होता है। स्लाइड बनाने के उद्देश से चित्र के आकार को छोटा भी किया जा सकता है। अताहा समरूप आकृतियां दो ऐसी आकृतियां होती हैं जिनका आकार समान तथा भुजाएं समानुपाती होती हैं। समरूप आकृतियां भाग दो संगत भुजाओं के समान अनुपात को बहु भुजों का स्केल गुणा कहते हैं सभी सरवांग सम आकृतियां सम रूप होती हैं किन्तु यह आवशक नहीं है कि सभी सम रूप आकृतियां सरवांग सम हो उधारन निम्न आकृतियों पर ध्यान दीजे इस पस्टता AB बटे PQ बराबर BC बटे QR बराबर CD बटे RS बराबर DA बटे SP बराबर दो दिया है और कोण A बराबर कोण P, कोण B बराबर कोण Q, कोण C बराबर कोण R, कोण D बराबर कोण S भी दिया है अतहा ये वर्ग समरूप आगरितिया हैं क्योंकि इनकी संगत भुजाएं समानुपातिक हैं तथा इनके संगत कूण बराबर हैं तिर्भुजों की समरूपता यदि किसी तिर्भुज के कुण, किसी अन्य तिर्भुज के कोणों के पराबर हों, तो ऐसे तिर्भुज समान कोणिक तिर्भुज कहलाते हैं समान कोणिक तिर्भुजों का आकार समान होता है परंदू आम आप भिन्न हो सकते हैं अतहा समान कोडिंक तिर्भुजों को समरूप तिर्भुज भी कहा जाता है। अत्वा हम ये कह सकते हैं कि यदि दो तिर्भुज समरूप हैं तो वे समान कोडिंक होंगे, संगत भुजाएं समान उपाती होंगी और उन में से एक तिर्भुज की किनी दो भुजाओं के अंतर बनने वाले कोण के बराबर होगा। दो समान कोणिक तिर्भुजों में किनी दो संगत भुजाओं का अनुपात सदैव बराबर होता है। तो वे अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में सम्दुई भाजित हो जाती है। दिया है एक तिर्भुज A, B, C में D, Y, E, A, V तथा A, C पर क्रमशाह इस प्रकारिस्थित हैं कि D, E, B, C के समानतर है। सिद्ध करना है AD बटे DB बराबर है AE बटे EC के। रचना, B, E को CD से मिलाइए, E से AB पर एक लंब E, F खीचिए। उपत्ती चोकी D, E समानांतर है BC के अताहत तिर्भुज B, D, E का क्षेत्रफल बराबर है तिर्भुज C, D, E के क्षेत्रफल के। इसे हम समीकरण एक से चिन्हित करते हैं। जोगी एकी ही आधार पर तथा एकी ही जैसे समानांतरों के मध्य बने तिर्भुजों का क्षित्रफल समान होता है साथी तिर्भुज ADE का क्षित्रफल बटे तिर्भुज BDE का क्षित्रफल बराबर 1 बटे 2 गुणा AD गुणा EF बटे 1 बटे 2 गुणा BD गुणा EF जोकि तिर्भुज का क्षित्रफल 1 बटे 2 गुणा आधार गुणा लंब के बराबर होता है अथ्वा तिर्भुज A,D,E काक्षेत्रफल बटे तिर्भुज B,D,E काक्षेत्रफल बराबर है A,D,B,D,K इसे समीकरण 2 से चिन्यत कीजिए इसी प्रकार तिर्भुज A,D,E काक्षेत्रफल बराबर है A,E,C,E,K इसे समीकरंड तीन से चिन्नित कीजिए। समीकरंड दो वाद तीन से हमें AD बटे BD पराबर AE बटे CE प्राप्द होता है। इति सिध्धम इस प्रमय का विलोम भी सत्य है, जिसके अनुसार यदि कोई रेखा किसी त्रिभुज की किनी दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है, तो वह रेखा तीसरी भुजा के समानतर होगी। त्रिभुजों की समरूपता के उधारण दी गई आकरिती में D-E समानतर है A-C-K तथा D-F समानतर है A-E-K, तो सिध्ध कीजिए कि B-F बटे F-E पराबर है B-E बटे E-C-K हल त्रिभुज A-B-C में D-E समानतर है A-C-K, इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेद्वारा B-D बटे D-A पराबर है B-E बटे E-C-K, इसे समीकरन एक से चिन्हित कीजिए त्रिभुज B-A-E में D-F समानतर है A-E-K, इसलिए आधारभूत समानुपातिकता प्रमेद्वारा B-D बटे D-A पराबर है B-F बटे F-E-K, इसे समीकरन एक और दो से हमें B-E बटे E-C पराबर B-F बटे F-E पराब्त होता है त्रिभुजों की समरूपता के उधारण A-B-C-D एक समलंब है, जिसमें A-B समानतर है D-C-K, तथा उसके विकन परसपर बिंदू O-पर प्रतिछेत करते हैं दर्चाहिए कि A-O बटे B-O पराबर है C-O बटे D-O के हल बिंदू O से होती हुई एक रेखा E-F इस प्रकार खीजिए कि E-F समानतर हो C-D-K त्रिभुज A-D-C में E-O समानतर है C-D-K मौलभूत समानुपातिक प्रमय का प्रयोग करने पर हमें A-E बटे E-D बटे A-O बटे O-C प्राप्त होता है इससे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए त्रिभुज A-B-D में E-O समानतर है A-B-K अता मौलभूत समानुपातिक प्रमय का प्रयोग करने पर हमें E-D बटे A-E बटे O-D बटे B-O प्राप्त होता है अर्थाथ A-E बटे E-D बटे B-O बटे O-D के इससे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए अब समीकरण एक और दो से हमें A-O बटे O-C पराप्त होगा अर्थाथ A-O बटे B-O पराप्त है O-C बटे O-D के त्रिभुजों की समरूपता हे तू कसौटियां त्रिभुजों की समरूपता हे तू तीन मुख्य कसौटियां है A-A-A या A-A S-S-S तथा S-A-S यदि दो तिर्भुजों में संगत कौण परापर हो तो संगत भुजाएं समानुपातिक होंगी अर्थाथ उसी अनुपात में और इसलिए वे तिर्भुज समरूप होंगे दो तिर्भुज A-B-C तथा D-E-F समरूप होंगे यदि कौण A बरापर कौण D कौण B बराबर कौण E कौण C बराबर कौण F और AB बटे DE बराबर BC बटे EF बराबर CA बटे FD ऐसे मामले में हम तिर्भुज ABC समरूप तिर्भुज DEF लिखते हैं तिर्भुजों की समरूपता है तू कसाटियां दो SSS समरूपता यदि दो तिर्भुजों की संगत भुजाएं समानोपातिक हैं तो वे तिर्भुज समरूप होंगे दो तिर्भुजों ABC और DEF में यदि AB बटे DE बराबर BC बटे EF बराबर CA बटे FD है तो ऐसे तिर्भुज SSS समरूपता कसाटी के अनुसार समरूप होंगे AAA समरूपता यदि दो तिर्भुज समान कोणिक हों अर्थात जिसके तीनों कोण परस पर बराबर हों तो वे समरूप होंगे AA समरूपता यदि किसी तिर्भुज के दो कोण दूसरे तिर्भुज के दो कोणों के क्रमशह बराबर हूँ तो वे तिर्भुज समरूप होंगे S.A.S. समरूपता यदि दो तिर्भुजों में संगत भुजाओं का एक युक्म समानुपातिक हो तथा अंतरगत कोण बराबर हों तो वे तिर्भुज समरूप होंगे तिर्भुज ABC वा DEF में कोण A बराबर कोण D और AB बटे DE बराबर BC बटे EF बराबर CA बटे FD है तो दोनों तिर्भुज ABC तथा DEF SAS समरूपता कसोटी के अनुसार समरूप होंगे उधारण निम्न आकरिती में तिर्भुज ODC समरूप है तिर्भुज OBA के कोण BOC बराबर 125 डिक्री है तथा कोण CDO बराबर 70 डिक्री है तो कोण DOC कोण DCO एवं कोण OAB के माप क्या होंगे आएए इसे हल करते हैं DOB एक सरल रेखा है इसलिए कोण DOC जमा कोण COB बराबर है 180 डिक्री के अर्थात कोण DOC बराबर होगा 55 डिक्री के जोकि तिर्भुज के तीनों कोणों का योग 180 डिक्री होता है इसलिए तिर्भुज DOC में कोण DCO जमा कोण CDO जमा कोण DOC बराबर 180 डिक्री जैसा कि हम पहले ही कोण DOC ग्याद कर चुके हैं और कोण CDO हमें दिया गया है अधा हम इस समीकरण में दोनों कोणों का मान रखकर इसकी गणना करेंगे जिससे हमें कोण DCO 55 डिक्री प्राब्त होगा दिया है कि तिर्भुज ODC समरूप है तिर्भुज OBA के इसलिए कोण OAB बराबर है कोण OCD के क्योंकि समरूप तिर्भुजों के संगत कोण बराबर होते हैं अर्थात कोण OAB 55 डिक्री प्राब्त होगा निम्न आकरिती में यदि तिर्भुज ABE सरवांग सम हो तिर्भुज ACD के तो दर्शाइए कि तिर्भुज ADE समरूप है तिर्भुज ABC के हल दिया है तिर्भुज ABE सरवांग सम है तिर्भुज ACD के इसलिए AB बराबर AC इसे समिकरण एक से चिन्हित कीजिए तथा CPCT द्वारा ही AD बराबर AE इसे समिकरण दो से चिन्हित कीजिए तिर्भुज ADE और तिर्भुज ABC में समिकरण दो को एक से विभाजित करने पर हमें AD बटे AB बराबर AE बटे AC प्राप्त होता है कोण A बराबर कोण A ये उभेनिष्ट कोण है इसलिए SAS समरूपता कसोटी के अनुसार तिर्भुज ADE समरूप है तिर्भुज ABC के एक तिर्भुज ABC की BC भुजा पर एक बिंदू D इस प्रकारिस्थित है कि कोण ADC बडाबर कोण BAC है दर्शाये की CA वर्ग बडाबर CB गुणा CD है हल तिर्भुज ADC और तिर्भुज BAC में कोण ADC बडाबर कोण BAC ये दिया गया है कोण ACD बडाबर कोण BCA ये उभेनिष्ट कोण है इसलिए AA समरूपता कसोटी के अनुसार तिर्भुज ADC समरूप है तिर्भुज BAC के हम जानते हैं कि समरूप तिर्भुजों की संगत भुजाएं समानुपात में होती है इसलिए CA बडे CB बराबर है CD बडे CAK अर्थात CA बर्ग बराबर CB गुणा CD है क्या आप जानते हैं तिर्भुज तीन भुजाओं वाला एक ऐसा बहु भुज होता है जिसमें तीन शीर्ष या कोने होते हैं तिर्भुजों का प्रयोग आम तोर पर कलात्मक कारियों में सहायक धाचे वा आकृतियां बनाने हेतू विनिर्मान में किया जाता है विद्यार्ती अपनी कक्षाओं में जयामिती और त्रीकॉन मिती सहीत तिर्भुजों के संबंध में विस्तार से सीखते हैं तिर्भुज जयामिती तिर्भुजों के कुर्धर्मों का एक ऐसा अध्यान है जिसमें संबंधित त्रिभुज केंद्र, त्रिभुजिय रेखाएं, केंद्रिय वृत्त, त्रिभुजिय घनाकार तथा अन्ने काफी कुछ समाहित है। त्रिभुजों के संदर्प में इन जयामितिय वस्तुओं के प्राया वो लेकनिय गोन धर्म होते हैं। सारांश समान हो, किन्तु अमाप आवश्यक रूप से समान ना हो, समरूप आकरितियां कहलाती हैं। सभी सर्वांग सम आकरितियां समरूप होती हैं, किन्तो इसका विलोम सत्ते नहीं है। समान भुजा संख्या वाले दो तिर्भुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कौन बराबर हो तथा उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में हो अर्थाद समानुपात एक यदि तिर्भुज की एक भुजा के समान तर कोई रेखा उसकी अन्य दो भुजाओं पर निश्चित बिंदूओं को प्रतिछेत करती हुई खीची जाती है तो वे अन्य भुजाएं समान अनुपात में विभाजित हो जाती है यदि किसी तिर्भुज की दो भुजाओं को कोई रेखा समान अनुपात में विभाजित करती है तो वह रेखा तिर्भुज की तीसरी भुजा के समानतर होती है यदि दो तिर्भुजों में संगत कोण पराबर हूँ, तो उनकी संगत भुजाएं समान अनुपात में होती हैं और इसलिए वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं AAA समरूपता कसोटी के आधार पर यदि दो तिर्भुजों में एक तिर्भुज के दो कौण, दूसरे तिर्भुज के दो कौणों के क्रम शाह बराबर हों, तो वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं, ए ए समरूपता कसौटी के आधार पर यदि दो तिर्भुजों में संगत भुजाएं समान अनुपात में हैं, तो उनके संगत कौण बराबर होते हैं, और इसलिए वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं SSS समरूपता कसौठी यदि किसी तिर्भुज का एक कौण, दूसरे तिर्भुज के एक कौण के बरापर हो और उन कोणों को अंतरगत करने वाली भुजाएं समान अनुपात में यानि समानुपाती हो तो वे दोनों तिर्भुज समरूप होते हैं SSS समरूपता कसौठी